Blueberry vanilla, double apple lime, strawberry watermelon. Try करके दिखाऊं? नहीं नहीं यार, इलीगल है, वीडियो चली जाएगी अपनी।
बहुत तेज हो रहा है।
आज की वीडियो में एक नए ट्रेंड की बात करते हैं, VAPES या ई सिगरेट्स या कॉलेज में कूल बनने का नया तरीका। आज की डेट में VAPES बहुत पॉपुलर हो गए हैं, स्पेशली अगर आप स्कूल्स और कॉलेजेस में हैं तो हर दूसरे बच्चे की आपको जेब में ये मिल जाएगा।
Vaping.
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 Vaping. Vaping.
Vaping. Vaping. Nobody knows too much about it.
Vaping has been in the news a lot.
ये VAPES का ट्रेंड इतना बढ़ चुका है कि अब तो स्कूल्स में जहां बच्चों से केमिस्ट्री क्लासेस में बेंजीन रिंग नहीं बनती, वो vape से छल्ले बनाकर कूल बन रहे हैं। साले पढ़ाई लिखाई कर लो, आईएएस वाईएएस बन लो। अब जहां पर पूरी जनरेशन ही सिगरेट फूक रही थी, in a sense vape is like Tesla, जो नया रेवोल्यूशनरी प्रोडक्ट है जो मार्केट डिसरप्ट कर रहा है। मतलब अगर सुट्टे से रिलेशनशिप नहीं चल रहा तो कोई बात नहीं, इससे सिचुएशनशिप चला सकते हैं।
समझ रहे हो?
इनफैक्ट सिर्फ हमारे आसपास नहीं, vape has taken the world by storm. आजकल लोगों में VAPES की पॉपुलैरिटी बढ़ती ही जा रही है। बच्चे, जवान, बूढ़े सब लिट बनने में लगे हैं। अब बच्चा आएगा सिगरेट पी रहा है, <laughs> मैंने तो छोड़ दी भाई, मेरे को कैंसर वैंसर नहीं करना, मैं तो vape पीता हूँ। बहुत केड़ी चीज है, हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है। मेरा तो विटामिन फ्लेवर है, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, बॉडी बनती है इससे। मैं तो प्री वर्कआउट में भी यही लेता हूँ। और धुआं तो इतना गाढ़ा भाई, दिल्ली की हवा फेल है। दे-, देख छल्ला बना के दिखाऊं। अडल्ट्स में तो इसका क्रेज था ही, आजकल स्कूल्स के बच्चों में भी इसका एडिक्शन हो चुका है। जैसे हमारे टाइम में स्कूल बैग में मोबाइल फोन्स पकड़े जाते थे, आज के टाइम में जब स्कूल की मॉर्निंग प्रेयर से पहले रेड होती है और बैग पे बैग छाने जाते हैं तो उनमें vape पकड़े जाते हैं। कुछ ऐसा दिखता ही है। इकोनॉमिक टाइम्स में एक रिपोर्ट छपी जिसमें पता चला कि एक स्कूल में जब रेड हुई तो 150 के करीब VAPES मिले। और ये सिर्फ एक स्कूल की हालत नहीं है, India के ऑलमोस्ट हर स्कूल में अब ये हो रहा है। और ये vape का जो ट्रेंड है ना, अब ये सिर्फ ट्रेंड नहीं रहा, कुछ कंट्रीज इसको लीगलाइज कर चुकी हैं, इनफैक्ट कुछ कंट्रीज इसको प्रमोट तक कर रही हैं। हाल ही में खबर आई थी कि यूके में 1 मिलियन फ्री VAPES बांटे गए थे to help people quit smoking. मतलब अगर आप सिगरेट से छुटकारा पाना चाहते हैं तो ये फूको।
गाड़ी स्टार्ट कर।
और जहां कुछ यूरोपियन कंट्रीज में ये प्रमोट हो रहा है, मजे की बात यह है कि हमारे देश में ये बैन है। 2019 में सरकार ने निकाला था prohibition of electronic cigarette act, जिसके तहत उन्होंने ई सिगरेट्स या VAPES को बैन कर दिया।
Production, manufacturing, import, export, transport or sale or even distribution and storage and advertisement relating e-cigarettes are all banned.
खत्म, टाटा बाय बाय। हाँ, अगर आपका कोई दोस्त है ना जो vape फूक रहा है तो उसको ये वीडियो शेयर करो और उससे बोलो कि भैया इलीगल है, जितना कूल बनना है बन लो, लेकिन अगर पकड़े गए तो फर्स्ट टाइम ऑफेंडर्स को 1 साल की सजा और 1 लाख तक का फाइन लग सकता है, और अगर फिर भी नहीं माने तो 3 साल की जेल और 5 लाख का फाइन। तो भाई ये VAPES का मसला है क्या? कहीं सरकार बैन कर रही है, कहीं प्रमोट कर रही है। This is more polarising than Zakir Naik. देखो, VAPES को डिस्कस करने से पहले समझ लेते हैं कि ये चीज है क्या, काम कैसे करती है। अगर हिस्ट्री की बात करें तो ई सिगरेट को 2003 में चाइना में एक फार्मासिस्ट ने इन्वेंट किया था। इस इन्वेंशन का मोटिव था to come up with something जो traditional smoking का ऑल्टरनेटिव बन सके। अगर आपको vape की वर्किंग समझना है तो बहुत सिंपल है। इसके अंदर एक बैटरी होती है, एक एटमाइजर होता है और एक कार्ट्रिज होता है। तीन बेसिक कंपोनेंट्स हैं और इसी कार्ट्रिज में निकोटिन या किसी केसेस में नॉन निकोटिन लिक्विड सोल्यूशन डाला जाता है। जब कोई उसको ऑन करता है तो बैटरी कार्ट्रिज में जो लिक्विड होता है उसको गर्म करती है और फिर इसे एटमाइजर मिस्ट या वेपर में बदल देता है, जिसको vaping कहते हैं। मतलब भाप बनती है, वेपर, vape. अच्छा, इस प्रोडक्ट को हेल्थ का हवाला देकर मार्केट किया जाता है, लेकिन vape हेल्दी होता है ये सच नहीं है। इसे हेल्थ इंपैक्ट्स हुए हैं और हाल ही में कुछ ऐसे केसेस आए जहां vape की वजह से लोग अस्पताल के बिस्तर तक पहुंच गए हैं। ये लड़की यूएस में रहती है, 18 साल की है, नाम है जूलियट रॉबर्ट्स। और vaping से इन्होंने अपनी हालत इतनी खराब कर ली थी कि भाई 5 दिन तक लाइफ सपोर्ट पर रहने की नौबत आ गई थी। और इस लड़की ने खुद बताया था कि जब वो 14 साल की उम्र की थी वो तब से vaping कर रही थी और 4 साल तक लगातार vape का प्यार हुक्का बार करने के बाद इनके लंग्स डैमेज हो गए और vape के टॉक्सिक केमिकल से इनको निमोनिया तक हो गया। तो इस vape रियली लेस हार्मफुल बताऊंगा, बट उससे पहले ये समझ लो कि vape की इतनी पॉपुलैरिटी अचानक से क्यों बढ़ रही है। जब मैंने लोगों से बात की तो मुझे बेसिकली दो रीजन समझ में आए जिसकी वजह से vaping कल्चर इतना बढ़ चुका है। पहला तो ये कि ये ट्रेंडी हो चुका है, कूल बनने के लिए, पीयर प्रेशर में, दोस्तों के साथ मजे करने के लिए लोग vaping स्टार्ट कर रहे हैं। यूजुअली सुट्टा भी लोगों का ऐसे ही शुरू होता है। और दूसरा ये कि सिगरेट के मुकाबले vape को यूज करना बहुत कन्वीनियंट होता है। मतलब सुट्टे की तरह खरीदने छुपाने की हेडेक नहीं है, बटन दबाओ शू, बटन दबाओ शाह, लाइटर माचिस की कोई हेडेक नहीं होती, नो smoking जोन नहीं ढूंढना पड़ता, पेन की तरह जेब में डालो, जब मन किया निकालो, यूज करो, पास करो, लाइफ सॉर्टेड। अब अपने मेन क्वेश्चन पर आते हैं कि vape को जनरली सिगरेट का हेल्दियर ऑल्टरनेटिव बताकर बेचा जाता है, बट क्या यह बात सही है? एक यूके की हेल्थ सिक्योरिटी एजेंसी है, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करवाया था। आप ये वीडियो देखो।
One bell jar set up to smoke the average number of cigarettes smoked by a smoker each month. And then we have another bell jar through which we draw vapor from an e-cigarette for the same amount of time. And then, as a control condition, we have clear air to demonstrate not smoking or vaping.
इन्होंने एक जार में 16 पैकेट सिगरेट रखा और दूसरे जार में एक vape को खाली किया और दोनों का रिजल्ट आपके सामने रहा।
My research shows that e-cigarettes are significantly less harmful than cigarettes.
So evidently yes, vaping is less harmful than cigarette, but completely risk free नहीं है। सवाल ये नहीं है कि vape हेल्दी है या नहीं, सवाल ये है कि सिगरेट के कंपैरिजन में कितना बेटर है। देखो, लॉजिक और कॉमन सेंस का इस्तेमाल करोगे तो आपको यह समझना चाहिए कि सिगरेट और vape दोनों अलग-अलग तरीके से यूज किए जाते हैं, इनका मैकेनिज्म बिल्कुल अलग होता है। सिगरेट में टोबैको यानी कि तंबाकू जलाया जाता है जो कार्सिनोजेनिक केमिकल्स प्रोड्यूस करता है और इससे आपको कैंसर होने का खतरा होता है। कैंसर होता भी है, मुकेश बनते हैं लोग, तभी लिखा जाता है smoking किल्स। अब vape में टोबैको बर्न नहीं किया जाता, बल्कि उसकी जगह फ्लेवर्ड और निकोटिन लिक्विड हीट किया जाता है और इसको हीट करने के बाद बनता है वेपर, जिसको आप इनहेल करते हो to give a soothing effect. अब मे बी VAPES उनके लिए यूजफुल हो जो क्रॉनिक smoking एडिक्ट्स हैं, जो चेन स्मोकर्स हैं। जैसे कि कुछ निकोटिन पैचेस, कुछ निकोटिन चिंगम्स बिकते हैं ना कि आप इनको चबाओ, इससे आपको smoking क्विट करने में मदद मिलेगी। उन केसेस में vape शायद यूजफुल हो। इनफैक्ट एक स्टडी ने बताया था कि vapes are twice as useful as nicotine gums in helping a person quit smoking. मतलब अगर कोई smoking छोड़ना चाह रहा है तो निकोटिन गम से VAPES दोगुना ज्यादा यूजफुल होता है। अब देखो, साइंटिस्ट vaping के जो लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स हैं उन पर अभी भी स्टडी कर रहे हैं। बट ये जवाब तो मिल गया कि vaping is better than cigarettes, okay. But किंतु परंतु आपको ये कंसिडर करना पड़ेगा कि आप उसे कंपेयर भी तो सिगरेट से कर रहे हो, मतलब आप इसे उस चीज से कंपेयर कर रहे हो जिसका बाय प्रोडक्ट टार है। हर्षल पटेल से कंपेयर करोगे तो हर बॉलर बेटर लगेगा। But the sentence that vaping is healthy is false, क्योंकि अगर आप साइंटिफिकली बात करो तो ऐसी कोई भी स्टडी नहीं है जो vaping को हेल्दी बताए। ना ये एफडीए अप्रूव्ड है, हार्मफुल केमिकल्स इसमें भी होते हैं जिससे लंग डिजीजेस और कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेस होती हैं, यानी कि आपके लंग्स पर और आपके हार्ट पर खतरा होता है। इनफैक्ट मार्केट में इसका एक टर्म भी है, EVALI, e cigarettes and vaping associated lung illness. तो भैया ये हेल्दी नहीं है, ये भी हार्मफुल है। लोग इसको भी पीकर अस्पताल जा रहे हैं, लोग इसको भी पीकर मर रहे हैं। और ये मैं शॉर्ट टर्म की बात कर रहा हूं, लॉन्ग टर्म इफेक्ट अभी पता ही नहीं है, उन पर स्टडी हो रही है। मतलब हो सकता है दारू जितना हानिकारक ना हो, बट अगर आप मिनरल वाटर समझ कर लोगे तो गलती आपकी है। अच्छा, एक और आर्ग्यूमेंट ये दिया जाता है कि vaping industry को सिगरेट माफियाज दबा रहे हैं। ये आर्ग्यूमेंट समझने के लिए हमको समझना पड़ेगा कि vaping का और सिगरेट का मार्केट शेयर क्या है। तो भाई थोड़ा नंबर देख लेते हैं। Vaping industry बहुत तेजी से ग्रो कर रही है और माना जाता है कि 2030 तक vaping industry की मार्केट वैल्यू होगी एक सौ बयासी बिलियन डॉलर्स।
पैसा ही पैसा होगा।
और वहीं अगर आप सिगरेट industry की बात करो तो सिर्फ India में टोबैको industry 11 लाख करोड़ रुपए की है और साढ़े चार करोड़ से ज्यादा लोगों को एम्प्लॉय भी करती है। और वो इसलिए क्योंकि India में टोबैको यूजर्स बहुत हैं। India is the largest tobacco market in the world. India में हर तीन में से एक इंसान किसी ना किसी तरह का टोबैको प्रोडक्ट यूज करता है, या तो सुट्टा होगा, या तो छैनी, या तो सिगरेट, या तो गुटखा, एसेट्रा एसेट्रा। तो मार्केट वैल्यू के मामले में obviously tobacco industry is the big daddy, लेकिन हाँ vaping industry भी ग्रो कर रही है और काफी ज्यादा इसका मार्केट खा सकती है। तो अगर आपके दिमाग में अभी भी सवाल है कि भाई सिगरेट या vape, तो इसे एक एग्जाम्पल से समझो कि इंसान भले ही नौ फीट पानी में डूबे या तेरह फीट पानी में, डूब तो वो रहा ही है, फिर आगे कुआं हो या पीछे खाई, हड्डी तो दोनों में टूटेगी। ऐसा ही कुछ मामला है सिगरेट और vape का। भले ही सिगरेट के मुकाबले vape एक बेटर ऑल्टरनेटिव लगे, शायद उतने ही लेवल पर नहीं, बट अल्टीमेटली आपको हार्म करेगा ही। अगर आप सिगरेट की तरह इसकी भी चेन smoking स्टार्ट कर देते हैं, एडिक्ट हो जाते हैं, तो हार्ट को, लंग को और यहाँ वो वाली बीमारी भी हो सकती है। आप कूल बनने के लिए एडिक्शन के चलते या पीयर प्रेशर में आप vape यूज कर लो, बट दो चीज समझ लेना, एक it is illegal and second it is harmful for your body. अगर आपको वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और हाँ याद रखना, जैसे अक्षय कुमार भाई ने कहा था ना कि हीरोगिरी पीने में नहीं है, हीरोगिरी तो अच्छे कंटेंट क्रिएटर को सपोर्ट करने में है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो बाबा, अल्लाह के नाम पे। अरे बोल तो रहा था सब्सक्राइब करने के लिए यार, तुम हर एपिसोड में आने लगे हो अब। करना पड़ता है भाई साहब, आपको भी अच्छे फ्लेवर का vape मिले भैया, अल्लाह के नाम पे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। और आपकी क्रश आपकी गर्लफ्रेंड बने, आपको मम्मी पापा नाइट आउट के लिए अलाउ करें, शेयर भी कर देना बाबा।